सरकार बनेगी कांग्रेस की अगर, तो भूपेंद्र हुड्डा ही तो बनेंगे ना मुख्यमंत्री, क्योंकि लड़ाई उनके अंदर भी काफी है।
हाँ, भूपेंद्र सिंह हुड्डा नहीं बन सकता मुख्यमंत्री इस प्रदेश का, कभी नहीं बन सकता।
नहीं,
तो कौन आपको लगता बनेगा?
कौन?
आपकी पसंद कौन है?
हम बनेंगे भाई, कमाल की बात कर रहे हो, कौन बनेगा?
अच्छा, नहीं कांग्रेस। अभय जी, अभय जी एक सवाल हो रहा है, आपने कहा आप किंग मेकर की भूमिका में रहेंगे, आप
है? मैं कब कहता हूं किंग मेकर की? मैं कहता हूं मैं मुख्यमंत्री बनूंगा, हमारा गठबंधन मुख्यमंत्री, हाँ खुद बनेंगे।
नहीं बीस सीटें आएंगी तो किंग मेकर ही, अच्छा खुद बनेंगे किंग आप। लेकिन उसे दुष्यंत चौटाला भी,
किंग मेकर दुष्यंत बना था ना, क्या हालत होगी देख ली नहीं आपने?
ये अभी दुष्यंत फिर कह रहे हैं कि हंग विधानसभा होगी और वो उनकी चा, चाबी उनके पास रहेगी, वो खुद मुख्यमंत्री बनेंगे इस बार, डिप्टी सीएम ने।
है? तो चाबी उनके पास उनकी रहनी है बेचारों की, उनकी चाबी कौन लेके जा रहा है? आपने एक गाना नहीं सुना होगा, एक पुरानी फिल्म थी जिसमें अशोक कुमार और उसके साथ किशोर कुमार था, ये दोनों दो जासूस फिल्म थी। उस फिल्म में एक गाना था, दो बेचारे बिना सारे बिन ताले की चाबी लेके फिरते हैं मारे मारे के। ये तो दो बेचारे हैं, दुष्यंत और दिग्विजय, इनकी हालत बहुत खराब हो गई, आप चिंता ना करो।
लेकिन अभय जी वो कह रहे हैं कि मैं अपने चाचा, मतलब अभय जी को मैं सीरियस पॉलिटिशियन ही नहीं मानता हूं।
मुझे सीरियस पॉलिटिशियन नहीं मानता तो आज यहां नहीं पहुंचता। एमपी किसने बनाया था, इसके बाप को एमएलए किसने बनाया, इसकी माँ को किसने बनाया, उनसे ये पूछ लो ना आपका।
पर क्या दोबारा पैच,
तेरी माँ को राजनीति में लाने वाला कौन था, क्या तेरे को एमपी बनाने वाला कौन था, क्या तेरे बाप को डबवाली से एमएलए किसने बनाया था?
पर क्या हो गया? आपको लगता नहीं है कि परिवार की फूट का फायदा बाकी सबको मिल गया?
परिवार की फूट का फायदा नहीं मिला, ये हमारी पार्टी की टूट का फायदा मिला है।
क्या दोबारा एक हो सकता है?
परिवार तो इससे पहले चौधरी रणजीत सिंह छोड़ के गया था ना पार्टी, हाशिए पे आ गया था।
क्या दोबारा एक हो सकते हैं? आपको लगता है दोनों के साथ आने से फायदा होगा?
आप राजनीतिक बात करो यार, छोड़ो। नहीं, ये राजनीतिक बातें नहीं है, वो राजनीतिक तौर पे खत्म हो चुके हैं, आप उनकी बात कर रहे हो।
राजनीतिक बात है ये। और मैंने आपका एक बयान पढ़ा, आपने ये कहा अभय जी कि मीटिंग हुई थी,
पर परिवार टूटकर जब दो पार्टियां हो जाती हैं तो बात तो राजनीति की।
मैं ये कह रहा हूं भी जिन लोगों का राजनीतिक भविष्य खत्म हो गया, एक तो होता है क्वेश्चन मार्क लगना, एक होता है खत्म होना। जिनका राजनीतिक भविष्य खत्म हो गया, हम उनके बारे में सोच नहीं सकते।
पर मैंने आपका एक बयान पढ़ा कि एक मीटिंग हुई थी अजय जी आपकी और चौटाला साहब की, जिसमें दुष्यंत को सीएम बनाने को लेकर सब आपने ऑफर दी थी, तो पैचअप करने की कोशिश पहले तो हुई या क्या दोबारा नहीं हो सकती वो पैचअप करने की कोशिश?
मैंने ये ऑफर दी थी, हाँ दी थी ऑफर। नहीं नहीं, जब हुई थी तब लोगों की भावनाओं के मुताबिक थी। इन्होंने कितने लाखों लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाई है,
पर भतीजा चाचा से आगे निकल गया, पिछले चुनाव में दस सीटें ले गया।
तो कितने दिन आगे, कितनी देर इस दौड़ में आगे रहा? ये तो पांच साल हो गए पूरे, बाजेगा रिजल्ट देखना आप।
अभय जी सबसे
चाचा के ऊपर कोई इस प्रदेश में नहीं, देश में उंगली नहीं उठा सकता। ना तो आपके प्रेस के साथी कह सकते, ना कोई पॉलिटिशियन कह सकता, ना आम आवाम कह सकता। जो भी करेगा, मेरा कितना भी बड़ो, बड़ा विरोधी है, मेरी पीठ के पीछे खड़ा होकर के भी मेरी बुराई नहीं कर सकता। सामने तो करने की हिम्मत है ही नहीं, लेकिन पीठ के पीछे खड़ा होकर भी कहेगा कि इससे ज्यादा स्पष्ट आदमी नहीं हो सकता।
अब जी, क्या हुआ कि आप, आपने किसानों की बात की, लेकिन खिलाड़ी भी मुझे याद आता है कि आपकी खेल नीति के बड़े प्रशंसक रहे जब यहाँ पर था। अभी जब विनेश और बजरंग, उनका भी आपने मुद्दा जोर शोर से उठाया था, पर अभी कांग्रेस चले गए दोनों।
देखो, वो उनका अपना सोचने का तरीका है। हमने खिलाड़ियों को बहुत प्रोत्साहन दिया है। राजनीति में खिलाड़ी जब किसी पार्टी को ज्वाइन करता है तो वो खिलाड़ी नहीं रह जाता, फिर वो उस पार्टी का एक कार्यकर्ता बन जाता है, उस पार्टी का नेता बन जाता होगा, वो एक अलग चीज़ है। फिर जो उसका वेलकम एक खिलाड़ी के तौर पे होता है किसी प्रदेश में या देश में, फिर उसको वो सम्मान नहीं मिलता। फिर कहीं लगता है कि इसने राजनीति खेल खेल के आड़ के अंदर अपने आप को राजनीति में पनपाने का काम किया।
उनको अपने आंदोलन को आपको लग रहा है कि उसके साथ न्याय नहीं कर रहे हैं अगर वो राजनीति ज्वाइन कर रहे हैं और चुनाव लड़ रहे हैं तो।
हाँ, खेल के साथ वो खिलवाड़ कर रहे हैं।
अभय जी, आपके ऊपर कांग्रेस और दूसरे जो विरोधी आपके एक, एक आरोप लगाते हैं, जैसे आपने कहा कि कांग्रेस और बीजेपी मिली हुई है, ए प्लस है, ए और ए, हाँ भूपेंद्र सिंह हुड्डा, लेकिन
भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कांग्रेस नहीं, भूपेंद्र सिंह हुड्डा और बीजेपी मिले हुए।
लेकिन वो आपके ऊपर आरोप ये लगाते हैं कि आप बीजेपी की बी टीम है, चाहे नो कॉन्फिडेंस पे गैर हाजिर रहने की बात हो या चुनाव आयोग की तारीखों में बीजेपी की सुर में सुर मिलाने की बात हो।
आप तो हर चीज को बहुत करीबी से जानते हैं। मैंने आज तक हुड्डा को बहुत बार इस बात का चैलेंज दिया कि तू कहीं पे भी किसी भी मंच पे मेरे साथ बैठ करके और अपने लगाए हुए आरोप सिद्ध कर दे, मैं तुझे अपना नेता मान लूंगा। या मैं जो आरोप तेरे ऊपर लगा रहा हूं वो जनता ये मान ले कि अभय सिंह ने जो आरोप लगाया वो बिल्कुल ठीक है, तो फिर तुझे राजनीति छोड़ करके प्रदेश के लोगों से माफी मांग लेनी चाहिए।
अभय जी, एक सवाल ये उठता है कि एक समय था जब आपकी पार्टी चौधरी देवीलाल जी, चौटाला जी, देश की राजनीति प्रभावित होती थी, एक अहमियत थी उनकी देश की राजनीति में, लेकिन ऐसा क्या हुआ?
हमारी पार्टी में ऐसे ऐसे वक्त भी आए हैं कि चौधरी देवीलाल ने राजनीति छोड़ करके जा करके खेती शुरू कर दी थी करनी। आपको तो ध्यान नहीं है उस वक्त का, जब चौधरी बंसीलाल के सामने और भजनलाल के सामने चुनाव लड़ा चौधरी साहब ने, दोनों जगह से जब हारे तो उसके बाद एक राज्यसभा का चुनाव आया। उसमें चौधरी साहब को सारे अपोजिशन ने कहा कि आप राज्यसभा का चुनाव लड़ो, हम आपके साथ हैं। उसमें फिर धोखा हुआ उनके साथ, तो उन्होंने कहा अभी मैं ऐसी गंदी राजनीति नहीं कर सकता, और वो छोड़ करके राजनीति जा करके घर बैठ गए थे। उसके बाद रोड़ी का बाई इलेक्शन आ गया। उस रोड़ी के बाई इलेक्शन में हरियाणा के अपोजिशन के जो पॉलिटिशियन थे उस वक्त के, चाहे मनराम गोदारा, अपना मनराम बागड़ी था, चाहे कोई और दूसरे तीसरे लोग थे, जो चौधरी देवीलाल से मतलब जिनके अच्छे संबंध थे, प्रकाश सिंह बादल थे, उन सब ने आकर के चौधरी साहब से आग्रह कहा कि आप घर मत बैठो, आपके बिना हरियाणा की राजनीति चल नहीं सकेगी, और आप आओगे तो हम हरियाणा नहीं देश की राजनीति में बदलाव ले आएंगे। फिर चौधरी देवीलाल ने वो चुनाव लड़ा, उन्नीस हजार वोट से जीते।
उसके बाद फिर चीफ मिनिस्टर बने। ये तो राजनीति है, उतार चढ़ाव आते जाते रहते हैं।
मेरा लेकिन मेरा सवाल ये था कि सत्ता में कि एक एमएलए बचा उन्नीस में भी और अभी भी तो आप मुख्यमंत्री बनने की
ये आपको कहने की जरूरत नहीं भी कभी नहीं, ये ये कहने की जरूरत ही नहीं है भी
नहीं, लेकिन इसका इसका एक अलग, इसकी एक अलग,
बात करें तो क्या उसमें कैसे होगा?
ये बैठी जनता ये बनाएगी मुख्यमंत्री को, आप और मैं थोड़ी बनाएंगे।
इसको एक अलग हिसाब से भी चौटाला जी,
लोगों का लोगों का लोगों का लोगों का विश्वास जिताएगा।
जब मोदी लहर रही तब भी आपका वजूद रहा, जब मोदी लहर रही उसमें भी आपका वजूद रहा, ऐसा नहीं था जब वाइप आउट हो गई थी पार्टियां की पार्टी है।
अरे फिर बना दूंगा लहर, क्यों चिंता करती हो आप?
नहीं, वही मैं पूछ रही हूँ, वही मैं पूछ रही हूँ कि अचानक फिर हरियाणा की जनता, हम देखते हैं एक तो एक तो वोट करती है, वो नेशनल सेंटिमेंट अलग होता है।
तो लहर बनते देर थोड़ी लगती है। मैं कहता हूं लहर बनते देर नहीं लगती।
5 अगस्त 2019 जब धारा 370 को हटाया गया, जिसको आज भी नायब सिंह सैनी हरियाणा के चुनाव में याद करा रहे हैं, लेकिन उसके फौरन बाद हरियाणा चुनाव होते हैं, लेकिन यहां पर 40 ही सीटें बीजेपी को मिलती हैं।
आप मुझे, आप एक, एक अरे सुनो, आप एक मिनट, आप मेरे साथ आप एक बात करो।
ये कारण क्या रहा इसका? जी,
आप कहते हो धारा 370 हटाने की बात करते हैं, ये इतने लोग बैठे हैं, मेरे ख्याल दो तीन लोगों को छोड़ के धारा 370 क्या है किसी एक को भी पता नहीं है।
मैं आपसे सिर्फ ये कह रही थी कि जिस हरियाणा की जनता को आज पांच साल बाद वो याद कराया जा रहा है, उसने तो उस समय जब फौरन ताजा था उस पर भी 40 ही सीटें दी बीजेपी को। यानी कि जो नेशनल सेंटिमेंट की बात की जाती है या क्रिएट करने की बात की जाती है, उससे अलग स्थानीय अपने हित की बातों पे हरियाणा की जनता वोट कर रही है।
मैंने बताया ना आपको कि लोकसभा का चुनाव जो है वो राष्ट्रीय मुद्दों पे है, विधानसभा का चुनाव जो है वो स्थानीय मुद्दों स्थानीय मुद्दों पे करेगा।
इस बार हरियाणा, इस बार हरियाणा किस मुद्दे पर वोट करेगा? ये बीजेपी के विरुद्ध या कांग्रेस जो कह रही है हमारे फेवर में, या आप जो बात कह रहे हैं?
बीजे दोनों के बीजेपी कांग्रेस दोनों के खिलाफ वोट करेगा। उसका कारण है दस साल लोगों ने कांग्रेस को राज दिया और दस साल में कांग्रेस के वक्त के अंदर बहुत सारे ऐसे फैसले थे जिसको बीजेपी ने लागू किए। पहले उन्होंने इंट्रोड्यूस किए, इन्होंने लागू किए। उदाहरण के तौर पे बताता हूँ, ओल्ड पेंशन स्कीम जो खत्म करी थी वो कांग्रेस पार्टी ने करी थी, बीजेपी ने उसको लागू किया था। पेंशन जो है, बुढ़ापा पेंशन जो है, जो एक लाख अस्सी हजार का जो बनाया गया है कि इससे ज़्यादा इनकम होगी तो उसको नहीं मिलेगी, ये इसके हुड्डा के टाइम में डेढ़ लाख रुपए पे थी कि जिस व्यक्ति की इनकम डेढ़ लाख रुपया होगा उसको पेंशन नहीं दी जाएगी, उसको पीला कार्ड नहीं दिया जाएगा। उस वक्त ये बिल आ गया था, इंट्रोड्यूस अब हुआ, लागू अब कर दिया गया। तो कांग्रेस और बीजेपी दोनों जो है वो लोगों को परेशान करने के लिए इस तरह के समय समय पे बिल लेकर के प्रदेश में आती रही है, जिससे लोग परेशान हुए।
आपका प्लान क्या है हरियाणा को लेकर अभी?
हम हर घर से एक बच्चे को रोजगार देंगे, नौकरी देंगे। आपको एक एक चीज और हाँ ये बताता हूँ ना, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जब चीफ मिनिस्टर थे, बाईस हजार करोड़ रुपए का बजट होता था और उस वक्त एक एम्प्लॉयमेंट के लिए ना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज बनाई होती थी सरकार की तरफ से कि बच्चे जा कर के उसके अंदर अप्लाई करें और उससे गवर्नमेंट कुछ बच्चों को उठा करके जॉब दिया करती थी। तो उन्होंने एक स्कीम बनाई कि जो बच्चे बेरोजगार हैं, ये बच्चे मायूस नहीं होनी चाहिए, इनको काम मिलना चाहिए, काम नहीं मिले तो इनको बेरोजगारी भत्ता मिलना चाहिए। हमने बाईस हज़ार करोड़ का जो बजट था उसमें बजट भी सरप्लस रहता था और ग्यारह हज़ार रुपया पर महीने, हर महीने के हिसाब से पोस्ट ग्रेजुएट ग्रेजुएट जो बच्चे थे उनको बेरोजगारी भत्ता दिया जाता था। अब हम कहते हैं कि इक्कीस हज़ार देंगे, तो इक्कीस हज़ार ऐसे देंगे कि अब साढ़े तीन लाख करोड़ का बजट है, पैसा बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया? उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो कम होती है, इसलिए कम होती है कि आजकल बच्चों को प्राइवेट जॉब बहुत सारी मिल जाती है। आजकल बच्चे अपना काम बहुत सारा शुरू कर देते हैं। दो लाख पोस्टें वैकेंट हैं हमारे यहाँ प्रदेश के अंदर, हम उनको फिलअप करेंगे। दो लाख बच्चे तो उसी में खपा देंगे सरकारी नौकरी में। ये कच्ची जो नौकरियाँ खत्म कर देंगे सारी की सारी, पक्की परमानेंट नौकरी दे देंगे ताकि वो ज़्यादा विश्वास के साथ काम करे, प्रदेश को आगे बढ़ाए। इन सब चीज़ों को हम आगे लेकर के जाएंगे।
अभी जी एक सवाल है, दुष्यंत चौटाला भी चौधरी देवीलाल की विरासत पे अपना अधिकार बताते हैं और उनको कहते हैं कि उनके जो विचार थे, उनकी सोच थी, उनको आगे बढ़ा रहे हैं, और आप भी असली कौन है इसमें? क्योंकि लोगों को
चौधरी चौधरी देवीलाल को विरासत को आगे बढ़ाने के लिए तो रणजीत सिंह ने भी कहा था, कहने से थोड़ी बढ़ती है।
तो असली कौन है?
मैं बैठा हूं ना, दिख नहीं रहा आपको?
तो हमेशा वो चौधरी देवीलाल की बात करते हैं, जन जेजेपी।
हाँ, मैं यही कह रहा हूं कि चौधरी देवीलाल की विरासत को कोई आगे बढ़ा रहा है, किसी ने आगे बढ़ाया तो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने। चौधरी देवीलाल को इस बात का विश्वास था कि तेरे बाद तेरी लेगेसी को कोई आगे लेके जाएगा तो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ले जाएगा। उन्होंने इसीलिए अपनी विरासत उनको सौंपी थी और उनको ये था कि भी हरियाणा के लोगों को इसके ऊपर विश्वास रहेगा। आज चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने मुझे इसीलिए ये जिम्मेवारी दी है कि उनको ये विश्वास है। अजय ये तो टिकटें बेचते थे, ये तो उनको टिकट देना ही नहीं चाहते थे, ये तो उनको राजनीति में आगे लाना ही नहीं चाहते थे। ये तो मैं था जो हमेशा अपने परिवार में किसी तरह का विवाद ना हो इसलिए अजय सिंह को समय समय पे पॉलिटिक्स में आगे लेकर के आता था।
और जाट एक नेता के तौर पर जब स्वीकृति अपने किसी को देते हैं, आज आपको लगता है कि किसी एक नेता के साथ खड़े हैं कि हाँ ये प्रतिनिधित्व कर रहे हैं हमारा,
ये चुनाव का नतीजा बता देगा आपको।
उसके साथ पता चल जाएगा अभी।
पच्चीस सितंबर को आ जाना, चौधरी देवीलाल का जन्मदिन है, दिखा दूंगा क्या होगा।
हाँ, चलिए, हम उम्मीद करते हैं आपके न्योते पे हम यहाँ जरूर आए। हम अपनी Khaat Panchayat का अंत करते हैं तो एक कहावत पूछते हैं जो आप हमारे दर्शकों के साथ साझा करें, उसके मायने के साथ।
ये जो कांग्रेस सिर्फ भाजपा वाले रोज कहते हैं ना भी हम राज बनावेंगे, हमारे कहावत है बोला ना नौमन तेल वगैरह ना राधा नाचेगी, हुड्डा कभी मुख्यमंत्री नहीं बन सकता। ये लिखा रहे हो मेरे से।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी।
अरे हमारे ना चौटाला साहब एक बात और कहते थे कि नरगढ़ नरवरगढ़ तो वो ही जाएगा जिसको जान की बाण है।
और आप जी।
ये बाण हमें ही है, इनको नहीं है।